जिसका सभी को था बेसबरी से इंतजार वो घड़ी आ गई रन्बीर आलिया के घर नंधी परी आ गई जिहां आलिया भट मा बन चुकी हैं इस पल का कपूर परिवार और भट परिवार के सासा सभी फैंस को बेसबरी से इंतजार था मम्य पापा बनकर आलिया और रन्बीर की खुशी का ठीक आना नहीं है बॉलिवुड का मोस्ट लविंग कपल अप पेरिंट कलब में शामिल हो गया है ऐसे में सोशल मीडिया के जरिये फैंस के साथ साथ बॉलिवुड सेलेप्स भी कपल को बढ़ाई देते नजर आ रही है इसी बड़ी गुड न्यूस के बीच दादी बनी नीटु कपूर को बांदरा में स्पॉट किया गया जहां पर उनके चेहरे पर दादी बनने की खुशी साफ देखी जा सकती थी इस दौरान उन्होंने पैपराजी के सवालों के जवाब दिये वही आलिया और पोती को लेकर उनका हेल्थ अपडेट भी दिया बेबी किस पर गई है इस सवाल का जवाब भी नीटु कपूर ने दिया आपको बता दे कि आलिया और रनबीर के बेबी के जन्म के बाद कपूर खांदान और भट फैमली में जश्न का महौल बना हुआ है कपूर और भट फैमली के लिए ये बहुत बड़ा और केज़द हैं देखना होगा कि इस नई खुशी को दोनों फैमली किस अंदास में सेलिब्रेट करती है क्योंकि कपूर फैमली अपने जश्न और पार्टी के लिए जाने जाती है तो इस बड़े मौके पर पार्टी तो बनती है गौड तब है कि आलिया भट और रनबीर कपूर इसी साल 14 अप्रेल को शादी के बंधन में बंधे थे और शादी के कुछ दिनों बाद ही कपल ने ये जानकारी दी थी कि वो नन्हे महमान का स्वागत करने जा रहे हैं इस न्यूस को सोन फैन सर्प्राइज हो गए थे और काफी खुश भी वेलब आलिया भट के मा बने की खबर जब से सामने आई हैं सभी कपूर खांदान की नन्ही परी की पहली जहलक देखने के लिए बेताब हैं लोग आलिया और रनबीर की क्योट लेडल गर्ल को देखने का इंतजार नहीं कर पा रहे हैं सभी के दिल में खुशी और बेबी को देखने की एकसाइटमेंट है फिलहाल पेरेंट क्लब में शामिल हुए रनबीर आलिया की बेबी गर्ल की पहली जहलक देखने के लिए अभी करना होगा आपको थोड़ा इंतजार इस खबर में फिलहाल इता ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ झाल झाल